नमस्कार मित्रों, ओम नमः शिवाय। आज इस वीडियो में लेके आई हूँ साल 2023 में Bhishma ashtami के बारे में संपूर्ण जानकारी।
साथ ही पूरे जन्म के पाप को खत्म करने के लिए एक खास उपाय।
Bhishma ashtami रहेगा 28 जनवरी 2023 दिन शनिवार को मध्याह्न समय रहेगा ग्यारह बज के तीस मिनट से लेके एक बज के उनतालीस मिनट दोपहर। अवधि रहेगी दो घंटे नौ मिनट की। अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 28 जनवरी 2023 को सुबह आठ बज के तिरालीस मिनट पे समाप्त होगी 29 जनवरी 2023 को सुबह नौ बज के पाँच मिनट पे।
माघ शुक्ल अष्टमी भीष्म पितामह की पुण्यतिथि है। भीष्म पितामह महान भारतीय महाकाव्य mahabharat के सबसे प्रमुख पात्रों में से एक है, इसलिए उनकी पुण्यतिथि को Bhishma ashtami के रूप से जाना जाता है। भीष्म पितामह ने आजीवन ब्रह्मचर्य की प्रतिज्ञा ली, जीवन पर्यंत उसका पालन किया। उसके पिता के प्रति उनकी निष्ठा एवं समर्पण के कारण भीष्म पितामह को अपनी इच्छानुसार मृत्यु का समय चुनने का वरदान प्राप्त हुआ था। Bhishma ashtami इतिहास का महत्व। mahabharat के युद्ध में गंभीर रूप से घायल होने के पश्चात भी भीष्म पितामह ने अपने वरदान के कारण अपनी देह का त्याग नहीं किया था। उन्होंने अपनी देह त्यागने के लिए शुभ मुहूर्त की प्रतीक्षा की। हिंदू मान्यता के अनुसार सूर्य देव वर्ष में आधे समय दक्षिण दिशा में चले जाते हैं, जो कि अशुभ समय विधियाँ मानी जाती है। इसलिए सभी प्रकार के शुभ कार्यों को कुछ समय के लिए, कुछ अवधि के लिए स्थगित कर दिया जाता है। जब सूर्यदेव उत्तर दिशा में वापस आने लगते हैं तब शुभ कार्यों का आयोजन किया जाता है। भीष्म पितामह ने अपनी देह त्यागने के लिए माघ शुक्ल अष्टमी को चुना, क्योंकि इस दिन सूर्यदेव उत्तर दिशा अथवा उत्तरायण में वापस आने लगते हैं। इस दिन लोग भीष्म पितामह के लिए एकोदिष्ट श्राद्ध करते हैं। इस श्राद्ध का चुनाव उन लोगों के लिए दिया जाता है जिनके पिता की मृत्यु हो गई है। हालांकि कई लोग यह मानते हैं कि भीष्म पितामह का श्राद्ध अनुष्ठान कोई भी व्यक्ति कर सकता है, चाहे उसका पिता जीवित हो या मृत। Bhishma ashtami के दिन यह उपाय करें, वर्ष भर के पाप, जीवन भर के पाप होंगे खत्म। mahabharat में कहा गया है कि जो व्यक्ति माघ शुक्ल अष्टमी के दिन भीष्म पितामह के निमित्त तर्पण, जलदान आदि करते हैं तो उन्हें जीवन पर्यंत के पाप पूरे नष्ट हो जाते हैं। अष्टभ्याम तु माघस्य दधातस्य भीष्माय यो जलम संवत्सरकृतं पापं तत्क्षणादेव नश्यति। तर्पण और जलदान करते समय इस मंत्र का जाप, लिखे मंत्र का जाप करें।
नीचे।